तो अभी हमारे जो calculator hide app है ना उसका password चेंज हो चुका है हेलो अरियोन आज मैं आपको उता नहीं लो कि आप कैसे आपके calculator hide app में जो आपका password है ना उससे चेंज कर सकते हो जिससे कि आप जो app hide करते हो उसका दूसरा password से जो है एप उपन होगा तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे आपके calculator hide app का जो password है उसे चेंज करोगे तो चलिए आज के इसका माल के वीडियो को स्टार्ट करते है So guys देखो अगर आपको भी इस वाले app का password चेंज करना है ना तो बहुत ही simple है जिससे कि आप कर सकते हो उसके लिए आपको ऊगाना है सबसे विले तो आपका जो आप है उसे open करना है अब आपको आपको करना है अब आप यह पर देख सकते हो अभी हमें इसे cancel कर देता है तो अब आपको आपको एक option दिखा देगा जो क्योंगा settings का तो यह आप देख सकते हो settings option हमें दिखाई दे रहा है आपको simply settings wall option पे click कर देना है और अब अगर आपको यहाँ पर इसका password चेंज करना है तो इसके लिए आपको यह option ढूंड लेना है जो कि होगा उपर की दाफी यह आपको दिखाई दे रहा होगा reset password का option हमें दिखाई दे रहा है तो आपको एगरना है यह जो reset password का option हमें दिखाए दे रहा है आपको इसपे click कर देना है तो अब यहाँ पर आपको एगरना है कि reset password में आपको directly जो भी आपको new password लगाना होगा ना उस वाले नय password को लगा देना है suppose यहाँ पर हमें अगर लगाना है हमारा password 4321 तो आपको password आपका लगा देना है उसके बाद में आपको यह जो is equal to का sign है उसपे click करना है अब आपको फिर एक बार आपको वही वाला जो आपने new password अभी अभी set किया ना वही new password को लगा देना है 4321 अब जैसे यह new password को दो बार देना है तो इससे आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारा calculator hide app का password है वो change हो चुका है यानि कि अब जैसे हम calculator को open करेंगे तो अभी हमें दूसरे password से हमारा calculator जो है वो open होगा तो आपर आप देख सकते हो इससे नहीं हो रहा और अभी हम जैसे क्लिक करेंगे 4321 और is equal to तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो देखने के लिए आपका दन्यवाद टैंक यू सो मच